अपने घर को क्लियर करने के लिए यानि की नेगेटिविटी से साफ रखने के लिए आप कुछ छोटे छोटे टिप्स प्राक्टिस कर सकते हैं सबसे पहला टिप यह है कि जब आप किसी भी नए घर में शिफ्ट हो रहे हों तो एक दिन पहले जाकर उस घर की सभी किड़कियां खोल दें किड़कियां और दर्वाजों को खोलने के बाद आप जितने नलों में से पानी आ रहा है नलों को भी चला दें पांच-दस मिनट तक नलों को चलने दें और उसके बाद उसे बंद कर दें इससे जितनी भी रुकिवी नेगेटिविटी है पानी के थूँ वो बह जाएगी इसी तरह से बाहर से जो आ रही है ठंडी हवा या हवा न भी आ रही हो जो भी धूप के कण अंदर आ रहे हैं वो भी आपके घर को क्लियर करेंगी आप जिस घर में बसी हुए हैं उस घर में आप एक कटोरी में नमक डाल कर जगर जगर रख सकते हैं बातरूम्स में, किच्छन में, लिविंग रूम्स में, बेडरूम्स में और इस नमक को वहां रहने से जितनी नेगेटिविटी आपकी आसपास है वो एब्जॉब हो जा क्योंकि उनको सुखाना भी जरूरी होता है वो दीरे-दीरे मॉइस्ट हो जाते हैं इसके अलावा आप नमक के पानी से अगर पोचा लगवाते हैं अपने घर में तो वह भी आपके घर को क्लियर करने में बहुत हेल्प करता है कैमफर बहुत अच्छा माना गया है यानि हवा में है वो अब्सॉब हो जाती है और उसमें मेल्ट हो जाती है